एक घर में एक बेटी ने जन्म लिया, जन्म होते ही मा का स्वर्गवास हो गया, बाप ने बेटी को गले से लगा लिया, रिष्टेदारों ने लड़की के जन्म से ही ताने माणने शुरू कर दिये, कि पैदा होते ही मा को खा गई, मनहूस है, पर बाप ने कुछ नहीं कहा, रिष्टेदारों ने बहुत समझाया कि दूसरा विवाह कर लो, पर बाप ने किसी की नहीं सुनी, और पूरा ध्यान बेटी की और रखा, बेटी बड़ी हुई, स्कूल गई, फिर कॉलेज, हर क्लास में परस्ट आई, बाप बहुत ही खुश होता, लोग बधाईया देते, ब भी बन गई, एक दिन किसी मंतरी ने उसको सम्मानित करने का फैसला किया, और समागम का बंदोबस्त करने के आदेश दिये, समागम उनकी ही गाउ में रखा गया, मंतरी ने समागम में लोगों को समझाया कि बेटा बेटी में फर्क नहीं करना चाहिए, बेटी भी वो सब कर सकता है भाशन के बाद मंतरी ने लड़की को स्टेज पर बुलाया और कुछ कहने को कहा लड़की ने माइक पकड़ा और कहा मैं आज जो भी हूँ अपने बाबो लियाने अपने पिता की वजह से हूँ जो लोगों के ताने सहकर भी मुझे यहां तक ले आए मेरे पालन पो ताकि शायद मेरे पालन पोशन में कोई कमी रह गई मेरे लिए पिता से बढ़कर कुछ भी नहीं बाप सामने लोगों में बैठ कर आसू बहा रहा था बेटी की भी बोलते बोलते आखे भर आई उसने मंतरी से पिताजी को स्टेज पर बुलानी की अनुमती ली पिताजी स् अरे उम्र हस्ते देखना है बाप बेटी का प्यार देखकर सबकी आखे नम हो गई मंतरी ने बेटी के गले में सोने का मैडल डाला लड़की ने मैडल उतार कर बाप की गले में डाल दिया मंतरी ने कहा ये क्या किया तो लड़की बोली मैडल को उसकी सही जगे पहुँचा पसंद करते हैं पर ये फूल बाहर खिलेंगे अगर आप पानी लगाकर इन फूलों की देख भाल करेंगे तो दोस्तों ये कहानी आपको कैसे लगी इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है कॉमेंट सेक्शन में लिख करके हमें जरूर बताईए लाइक आपने कर दिया है त अब तक पहुचानी के लिए तो हमेशा ऐसी कहानी आपको मिलती रहे उसके लिए हमारी पेच को फॉलो करना ना भूले मैं अभी के लिए आपसे कहूंगी धन्यवाद मिलेंगे बहुत जल्दी ही